आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उनके लिए जो कामकाजी होते हैं और वर्किंग होते हैं, चाहे वो लेडी हो चाहे वो जेंट्स हो, काफ़ी कम समय रहता है उनके पास, तो वो लोग अपने gardening के शौक़ को पूरी तरीके से पूरा नहीं कर पाते हैं। तो उन्हीं उसी के लिए आज मैं एक बहुत ही सिंपल और इजी प्रोसेस लेकर के आई हूँ इस वीडियो में। तो इस तरीके से pot बनाने से क्या होता है कि आपको अलग से किसी भी फर्टिलाइज़र का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो अगर बार बार फर्टिलाइज़र डालने का टाइम नहीं है आपके पास तो इस तरीके से pot बनाइए और परमानेंट और सीजनल और विंटर और वेजिटेबल फ्रूट सभी तरह के प्लांट्स आप इसमें लगाइए। बिना फर्टिलाइज़र के ये बहुत अच्छे चलेंगे। कैसे हैं आप सब दोस्तों, आपका अपने ही चैनल gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें ले लेना है एक pot. अगर आप रेडीमेड pot ख़रीद रहे हैं तो उसमें होल होने चाहिए, नहीं है तो आप इस तरीके से किसी भी चीज़ को गर्म करके होल ज़रूर बना लीजिएगा उसके बेस में। और ये देखिए, ये है मेरा kitchen waste.
और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वीडियो को पूरा देखिएगा और एक एक चीज़ को बारीकी से समझिएगा, क्योंकि फिर बाद में आप क्वेरी करते हैं कि ऐसा हो रहा वैसा हो रहा। तो ये देखिए, ये kitchen waste है। काफ़ी सारे लोगों ने कहा कि मेरे kitchen waste में कीड़े हो गए हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो उसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देती हूँ। kitchen waste को दो चार दिन, अभी तो काफ़ी तेज़ धूप निकल रहा है, धूप में फैला के छोड़ दीजिए। जब वो थोड़े सूख जाएंगे तब आप अपने गमलों में भरिए या grow bag में भरिए। और ये है मिट्टी। मिट्टी तो नहीं है क्योंकि शहरी इलाके में मिट्टी जो है काफ़ी मुश्किल से मिलते हैं। ये एट्टी परसेंट कंपोस्ट ही है, एक साल पुराना जो मेरे गमलों में था। अभी मैंने गमलों को रिसाइकल किया है तो उसी का ये पुराना मिट्टी आपको नज़र आ रहा है, जिसमें एट्टी परसेंट कंपोस्ट है, टेन परसेंट रेत है और टेन परसेंट मिट्टी है। अब ये टोटल मिट्टी ही बन गया है तो मैं इसे मिट्टी ही बोलूँगी। तो इस तरीके से हमने ली है मिट्टी और मैंने आपको दिखाया काफ़ी सारा kitchen waste जो एक हफ्ते से मेरे छत पे सूख रहा है, तो अब वो बिल्कुल ड्राई हो गया है। तो अगर आपको लगता है कि इसमें कीड़े हो जाएंगे kitchen waste में तो आप उन्हें दो चार दिन के लिए पहले सुखा लें थोड़ा, उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए, ये हमने ले लिया है अपना बकेट, पुराना बकेट, जो अब हम इसे pot की तरह यूज़ करेंगे अपने प्लांट को लगाने में। तो सबसे पहले आपको प्रोसेस फॉलो करने हैं। ये देखिए, ऊपर सबसे पहले आपको मिट्टी मिट्टी भरनी है। मिट्टी भरने से क्या होता है कि नमी जो भी रहती है kitchen waste में वो मिट्टी सोख लेती है। तो सोखने के बाद क्या होता है कि मिट्टी में सारा नमी चला जाता है तो कीड़े नहीं पनपते हैं। तो इस तरीके से अब देखिए, ये सूखे हुए kitchen waste मैं इसे बकेट में भर रही हूँ। उसके बाद फिर से इसमें मिट्टी भरना है।
तो इस प्रोसेस को आपको ज़रूर फॉलो करना। अगर आप गीला kitchen waste भी डाल रहे हैं और इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो उम्मीद है कि आपका जो pot है वो कीड़ा मुक्त रहेगा और कीड़े नहीं लगेंगे। और अगर फिर भी कीड़ा लग जा रहा है किसी वजह से तो आप ड्राई करके अपने kitchen waste को यूज़ कीजिए या garden waste को यूज़ कर सकते हैं। kitchen waste अगर नहीं है आपके पास तो एक हफ्ता का kitchen waste जमा कर लें धीरे धीरे करके, उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वर्किंग लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इस तरीके के pot बनाने में आपको ऊपर से किसी भी तरीके का खाद वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे लोग हैं जो टाइम की कमी के कारण काफ़ी सारे काम होते हैं, उन्हें gardening नहीं कर पाते हैं। तो इस तरीके से अगर आप अपना pot तैयार करेंगे तो आप यकीन मानिए आपको ऊपर से कोई भी फर्टिलाइज़र देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। और इसमें हर तरीके का plant, show plant, seasonal plant, winter plants, bougainvillea जैसे परमानेंट प्लांट, रोज़ के प्लांट, सब तरीके के प्लांट्स इसमें बहुत अच्छे से चलते हैं। उसका ओवरव्यू मैं आपको दिखाऊंगी। और मैं पूछूंगी आपसे एक सवाल जिसका सही जवाब आपको देना है मेरे कमेंट सेक्शन में, जिसके वजह से मैं आपके नाम जो है अगले वीडियो में हाईलाइट करूंगी। तो वादे के मुताबिक जितने भी लोग मेरे पिछले वीडियोस में कमेंट किए हैं उनके नाम मैं इस वीडियो में हाईलाइट करने वाली हूं। तो वीडियो में बिल्कुल बने रहिएगा और सवाल भी आएगा उसके जवाब मुझे ज़रूर दीजिएगा। इस तरीके से देखिए, एक लेयर मिट्टी की और एक लेयर kitchen waste की, दोनों को एक एक करके इस तरीके से ऊपर तक भर लेना है। थोड़ा सा जगह खाली रखना है क्योंकि जब ये डिकम्पोज होगा तो ये थोड़ा सा एरिया खाली हो जाएगा ऊपर से। एक इंच का एरिया आपको खाली रखना है, अब बाकी एरिया आपको भर लेना है। तो इस तरीके से देखिए, और इसे थोड़ा हिला भी लेना है ताकि अंदर कोई एयर ना रह जाए। तो अब ये हमारा pot बिल्कुल रेडी है। कई सारे लोगों ने पूछा था कि साथ ही साथ हम बिना डिकम्पोज हुए भी प्लांट लगा सकते हैं क्या, तो जी हाँ, बिल्कुल आप लगा सकते हैं और इस वीडियो में मैं आपको लगा करके भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए, मैंने काफ़ी सारे pot तैयार कर लिए हैं। टोटल छः pot मैंने इसी तरीके से बड़े-बड़े बकेट के बना लिए हैं और इनमें सब में मैं cuttings repot करूंगी जो मैंने cuttings पहले लगाई हुई थी, अब वो चल गई है तो अब बेहतर टाइम है उन्हें repot करने का। और एक बकेट में मैं आपको दिखाऊंगी बड़ा सा प्लांट repot करके, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कि इसमें किस किस तरीके का प्लांट हम लगा सकते हैं। सबसे पहले इसके बाद pot तैयार करने के बाद हमें इसमें डाल देना है पानी। जो मैंने आपको एक बकेट भर के दिखाया है उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए मैंने ये सारे pot तैयार किए हैं। तो अब हमें डाल देना है इसमें पानी। पानी हम थोड़ा अभी ज़्यादा डालेंगे ताकि ये नीचे तक थोड़ा सा भीग जाए, क्योंकि हम इसमें लगाने वाले हैं अब प्लांट।
तो ये देखिए, सारे काम हमारे हो चुके हैं। अब ये बिल्कुल रेडी हो गए हैं प्लांट लगाने के लिए। इस तरीके से अगर आप अपने pot बनाते हैं, potting mix बनाते हैं तो इसके कई सारे फ़ायदे हैं, जिसका एक अलग ही वीडियो मैंने अपने चैनल पर बना रखा है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि मुट्ठी भर मिट्टी में आप कैसे अपने grow bag को भर सकते हैं। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में उसके फ़ायदे बताए हैं और दिखाए भी हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ जिन्होंने मेरे पिछले वीडियोस में सही जवाब दिए थे उनके नाम हाईलाइट कर देती हूँ। ये देख, मनी प्लांट के पत्ते को बड़ा कैसे करें, सही जवाब दिया है मोहम्मद अजीम ने। और एक वीडियो थी हवा में लटकने वाले pot कैसे बनाएं, तो इसमें पहला नाम है मधुबंती गांगुली, एमडी बौरी, दिव्याम संगोत्रा, शीबा दानिश, मोहम्मद अजीम, श्रद्धा रसम जी ने सही जवाब दिया है। तो चलिए वादे के मुताबिक मैंने नाम हाईलाइट कर दिए हैं और अब वक्त है अपने जो pot हमने तैयार किए हैं उसमें कटिंग repot करने का। तो ये देखिए कटिंग निकालने का भी मैं आपको तरीका बताती हूँ। ये बोगनविलिया की कटिंग करीब मैंने दो महीने पहले लगाई थी और अब ये काफ़ी मैच्योर हो गया है। अब ये बिल्कुल सही वक्त है इसे repot करने का। चलिए फटाफट से इसे repot भी कर ही लेते हैं। repot जब भी करें, कटिंग जब भी निकालें तो जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही निकालिएगा। इसके रूट को कभी भी डैमेज मत कीजिएगा क्योंकि उसके रूट्स अभी काफ़ी नाजुक है, मैच्योर नहीं हुए हैं। तो जब भी निकालें सावधानी से निकालें, बिल्कुल हड़बड़ी में मत कीजिएगा काम, आराम से कीजिएगा, टाइम लेके कीजिएगा तो आपके रूट बॉल डैमेज नहीं होंगे, तो आपकी कटिंग जो है हंड्रेड परसेंट चल जाएगी। कई बार लोगों का कहना होता है कटिंग तो चल जाती है बट repot जब करते हैं तो वो नहीं चलती, क्योंकि हम उसके रूट बॉल को छेड़छाड़ कर देते हैं, नुकसान पहुंचा देते हैं। इस तरीके से आप कटिंग की रूट बॉल को निकालेंगे और इसे बिना छेड़छाड़ किए ही इसी के साथ ही आपको गमले में लगा देना है। और ये जो कटिंग मैंने आप लगाई है, आप बोगनविलिया की जो आप देख रहे हैं, ये मैंने हंड्रेड परसेंट सैंड में लगाई है। तो इस तरीके से देखिए ऊपर की लेयर हमने इसीलिए मिट्टी की रखी थी ताकि हम इसमें अपना प्लांट लगा सकें, क्योंकि प्लांट्स में अगर रूट्स डेवलप नहीं है अच्छे से तो वो जो है कंपोस्ट को नहीं पकड़ पाएगा। इसीलिए ऊपर की मिट्टी हमें हमेशा ऊपर की लेयर मिट्टी की रखनी है। अब इसे हम आराम से इसमें डाल देंगे। ध्यान ये रखना है कि इस तरीके से स्पेस बना लेना है ताकि ये जो रूट बॉल है कटिंग का ये आराम से उसके अंदर चला जाए। और उसके बाद हल्की सी मिट्टी उसमें डाल लगा देनी है इस तरीके से, ज़्यादा प्रेशर नहीं करना है, ऊपर से हल्की हाथों से ही ये सब करना है। तो इस तरीके से ये देखिए पहला हमारा जो कटिंग है वो repot हो चुका है। तो कई सारे लोग पूछ रहे थे कि साथ ही साथ प्लांट लगा सकते हैं कि नहीं, तो जी हाँ बिल्कुल आप लगा सकते हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो I hope आपको अपना आंसर मिल गया है और किस तरीके से लगाते हैं वो भी आपको पता चल गया है।
तो कटिंग तो हमने लगा ली है और काफ़ी सारे कटिंग है, इसमें टोटल छः कटिंग्स हैं। तो सभी को हम अभी repot भी कर लेंगे और एक बड़ा सा बोगनविलिया का प्लांट है, जिसमें रूट बॉल की समस्या हो गई है और उसका जो pot है वो भी टूट चुका है। उसको भी अभी हम शिफ्ट करेंगे इसी मिट्टी में जो अभी हमने साथ ही साथ बनाई है। तो I hope कि वो भी कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा कि बड़ा प्लांट हम इसमें repot कर सकते हैं कि नहीं साथ ही साथ। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपके सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएँगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने गमले तैयार करने के साथ साथ प्लांट भी लगा के आपको दिखाए हैं। पिछले वीडियोस में मैंने प्लांट लगा करके नहीं दिखाए थे, हाँ, लेकिन काफ़ी डिटेल में मैंने उसके फ़ायदे बताए थे, कई सारे फ़ायदे हैं। आप अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर जा कर के देख लीजिएगा। इसके बाद जो है काफ़ी सारी कटिंग, टोटल कटिंग छः थी, सभी को मैंने निकाल करके गमले में शिफ्ट कर दिया है। और दो तीन बातों का आपको ख्याल रखना है, अगर उस ख्याल को रखेंगे तो आपको एप्सम सॉल्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पौधे छाँव में रखें, कटिंग लगाने के बाद पानी आपको ज़रूर डालना है और एक हफ्ते तक ध्यान देना है कि इसकी मिट्टी बिल्कुल भी ऊपर से ड्राई नहीं दिखनी चाहिए। मिट्टी में नमी आपको बनाए रखनी है, थोड़ा-थोड़ा पानी आपको देते रहना है। इसकी केयर एक हफ्ते दस दिन कीजिएगा, उसके बाद आप चाहे इसे धूप में रख दीजिए तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, आराम से चल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं इस बड़े से प्लांट की। तो जो हमने potting mix बनाई है उसमें हम अपना बड़ा प्लांट भी शिफ्ट करेंगे अभी साथी के साथ। और ये बोगनविलिया का प्लांट काफ़ी अच्छे से चल रहा था, लेकिन ये गमला मेरा जो है गलती से टूट गया। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि बड़ा प्लांट हम अपने pot पे कैसे शिफ्ट कर सकते हैं इस तरीके का potting mix बनाने के बाद। तो गमले को तो गमला ऐसे भी टूटा हुआ था तो गमले को मैंने निकाल लिया है और ये देख सकते हैं आप रूट बॉल इसमें काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। तो हल्के हल्के हाथों से बिना रूट्स के इसके ज़्यादा छेड़छाड़ करते हुए मैं कोशिश कर रही हूँ कि इसको बाहर निकाल लिया जाए। तो इस तरीके से गमले को थोड़ा सा इस तरीके से करके ये देखिए, ये हमने पूरा साबुत ये निकल गया है और रूट बॉल भी इसमें काफ़ी हो चुका है। तो हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से, क्योंकि बड़े गमले में शिफ्ट कर रहे हैं तो बड़े गमले में शिफ्ट कर रहे हैं तो बिना छेड़छाड़ किए भी हम इसे साबुत ही बड़े गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। तो देखिए बड़े गमले में अगर आप शिफ्ट कर रहे हैं तो पहले स्पेस दे, देख लें और थोड़ा सा इस तरीके से खुरपी या किसी की मदद से इस तरीके से थोड़ा सा स्पेस हमें बना लेना है। और ये देखिए मैं इसे ऊपर से रख करके देखती हूँ, अगर ये पूरा इसमें समा जाता है तो ऊपर से बस थोड़ी सी मिट्टी डाल लेनी है और नहीं तो फिर नीचे से थोड़ा सा मिट्टी हमें हटाना होगा प्लांट से।
तो इस तरीके से मिट्टी हमें थोड़ी सी नीचे से जितना जगह नहीं हो रहा है उस हिसाब से हल्का हल्का मिट्टी हटा लेना है। रूट्स को नुकसान नहीं पहुंचा रही हूं मैं क्योंकि मेरा बकेट काफ़ी बड़ा है। और इस तरीके से मैंने देखिए अब इसमें डाला है और इसको थोड़ा सा फैला लेना है क्योंकि पहले वाला जो pot थोड़ा छोटा था तो उसका जो डायमीटर है वो भी छोटा था। ये देखिए फ्री में मुझे लौंचे का प्लांट यहाँ से मिल गया है, इसे मैं दूसरे गमलों में बाद में लगा दूँगी। इस तरीके से मिट्टी को फैला लेना है ऊपर की मिट्टी को और हिला करके काफ़ी अच्छे तरीके से इसे पैक कर लेना है ताकि नीचे जो है कोई एयर ना रह जाए। इस तरीके से पैक करने के बाद थोड़ी सी मिट्टी हमें ऊपर से डाल लेनी है। बस इतना ही काम हमें करना है बड़े pot को, बड़े गमलों को शिफ्ट करने में। तो इस तरीके से अब इसमें पानी डालना भी ज़रूरी है। repot करें आप बड़े प्लांट को या कटिंग लगाएं या कुछ भी करें, पानी ज़रूर डालिएगा। और एक टिप्स मैं आपको देती हूँ कि शाम के वक्त ही ये सारे काम कीजिएगा, दिन में मत कीजिएगा धूप में। इस तरीके से ये चार बजे मैं ये काम कर रही हूँ, एक घंटे के बाद धूप चली जाएगी तो ये चल सकता है, लेकिन कड़े धूप में ये काम मत कीजिएगा। और आज का मेरा सवाल है कि टोटल कितने कटिंग आज मैंने repot किए हैं, सही जवाब आपको देना है मेरे कमेंट सेक्शन में। और ये देखिए ये दो तीन साल पुराना मेरा बोगनविलिया का प्लांट है। इसी तरीके से मैंने potting mix बना करके बड़े-बड़े डब्बों में इसे लगाया हुआ है और ये काफ़ी अच्छा चल रहा है बिना कोई खाद वगैरह के भी। अगर आपका मन है तो खाद डाल सकते हैं, अगर टाइम नहीं है तो मत डालिएगा। काफ़ी अच्छे से ये चलता है बिना कोई झंझट के। इस तरीके के potting mix बनाने के बाद आपको किसी भी तरीके का खाद का ज़रूरत नहीं है और इसमें आप सभी तरीके का प्लांट लगा सकते हैं। Seasonal plants, vegetables plant, fruit plant, permanent plant, show plant, सभी तरीके का प्लांट आप इसमें बेहिचक लगा सकते हैं। बिना प्रूनिंग के आप देखिए ये प्लांट काफ़ी अच्छे से चल रहा है, काफ़ी सारे फूल ये दे रहा है और बिना खाद के भी काफ़ी अच्छे से सर्वाइव कर रहा है। रोज़ के प्लांट भी इसी तरीके से आप लगा सकते हैं, हर तरह के प्लांट आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा आपको कैसा लगा? अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much for watching this video. तब तक के लिए बाय, टेक केयर।